नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रीति पालीवाल, centre head consultant reproductive medicine, Neelkanth IVF centre, Kota से। आज हम बात करेंगे कि IVF प्रक्रिया की सफलता दर को क्या कोई नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। तो आइए जानें IVF प्रक्रिया की सफलता पर नकारात्मक प्रभाव डालने वाले कारकों के बारे में। पहला कारक है उम्र। ये तो हम सभी जानते हैं कि महिला की बढ़ती उम्र के साथ में अंडों की गुणवत्ता और उनकी संख्या में कमी आती है, किंतु महिला की बढ़ती उम्र की वजह से IVF की सफलता दर भी कम हो जाती है। यदि महिला कम उम्र की है, यानी 25 से 30 वर्ष की है, तो ऐसी महिलाओं में IVF की सफलता दर सर्वाधिक होती है। बढ़ती उम्र के साथ में महिलाओं में कई तरह की बीमारियां भी आ जाती हैं, जिनकी वजह से भी सफलता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा धूम्रपान व शराब का सेवन, इन व्यसनों की वजह से भी IVF की सफलता दर पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यदि महिला अत्यधिक वज़न वाली है, यानी कि उनका वज़न नॉर्मल महिला से कई कई गुना ज़्यादा है, या फिर महिला अंडरवेट है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा कुपोषित है, तो ऐसी महिलाओं में भी IVF की सफलता दर अत्यधिक कम होती है। इसके अलावा गर्भाशय का स्वास्थ्य भी बहुत महत्वपूर्ण है। गर्भाशय वह अंग है जहाँ पे भ्रूण इम्प्लांट होता है, यानी कि वो वहीं विकसित होता है जन्म तक। तो गर्भाशय की अंदरूनी परत, जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, उसका भी स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। यदि वह परत अच्छी नहीं है तो वो भ्रूण को पर्याप्त मात्रा में ब्लड सर्कुलेशन और पोषण नहीं दे पाएगी और इस वजह से भी IVF में इम्प्लांटेशन फेलियर्स होते हैं, यानी IVF की सफलता दर पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा यदि महिला कुपोषित है, पोषण की कमी है, तो भी IVF प्रक्रिया की दर कम रह सकती है। तो मरीज़ का शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ होना IVF की सफलता दर को अच्छा रखने के लिए ज़रूरी है। इसके अलावा आप IVF सेंटर का सही चयन करना और वहाँ उपस्थित इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट की स्किल्स और एक्सपर्टीज़ और अनुभव, यह भी एक महत्वपूर्ण कारक है जो कि आपकी IVF की सफलता दर को प्रभावित करते हैं। आगे आप IVF के बारे में कोई और जानकारी जानना चाहें तो नीचे दिए गए नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं या हमारे सेंटर पे आके हमसे परामर्श ले सकते हैं। धन्यवाद।